अनन्त धर्मिडस्तत्वं पश्यांती प्रद्यगात्मना अने प्रांत मैं उर्थी मुल्के में प्रक्ताचितां मंगल मुप्पेटम अहीं सासंय मोटवो देवावीतम नमसंपूल अस्टे सयावो दस लक्षण महापर्व का आज ये साथवाँ दिन है पर अध्रम से हम लोग प्रत्वेट दिन के एक धर्म के मर्म को स्वरूप को समझने का यहां प्रयास कर रहें आज के दिन हमको उत्तव अध्रम के बारे में समझना है कि सबसे पहले चार दिनों में प्रूद माण माया लोग इन चार कशायों का अभाव किया कि उसके अनंतर हम इस सत्य धर्म के उपलगति है कि हम यतार्द को समझने कर दो कि कि ने चारों कि और श्रूप का धर नियुक्त कर भी नीज़ी कि और रूप से आत्मस्वरूप का दर्शन नहीं कर पार है तो कि ब्रूब वो सकता है जब तश्कायों का राव है जब हम उस वरूप को समझ गए उत्तम सब्दे को जब समझ गए तो हम ने कमोग्ष मार्ग हमारा प्रारण होगा और हम लोग कुप्तम साइयम को समझे कुछ साइयम के बिना कोई काम मिलें ता जिसे बिना नहीं जिनराज सीजे तू गुल्यों जंकी जिसके बिना जिनेंदर देव भी मुट्ति को प्राफ्ट नहीं कर पाए उसके अभाव में तू इस जग में रो रहे हो इस किचड़ में फसे हुए हो हम को संखें की बते हैं कि कैंदरी संखें कि अब उसके बास अगला नबर मता है दम पर, जैसा कि पहले हम शुडू से यह बात कहते हैं इसलिए पुरोग अपनी आत्मा में आत्मा में रमन किया जाता है वह आचारे जेसें में अपनी पीका में परिभाशा लिखी है शास्त्र के मात्यम से उस परिवाशा को समस्त्र वेश की आगे चर्चा करें गों लिखते हैं शमस्त रागादी परभावेच्छा त्यागे न स्वश्वरूबे प्रतपनम विजयनम अपकर यानि समस्त रागादी परभाव की इच्छा की त्याग द्वारा जो आत्मा की परभाव नहीं तो पुन परभाव की इच्छा है तो कहने उसके त्याग द्वारा पर रूप में रमण करना पर रिजियन करना इन पर लब्धी कर लेना यह तब कहला तक शास्त्री लच्छान तक पर यह है कि समस्त रागादी भावों के त्याद पूर्वक आत्म स्वरूप में अपने में लीन हो जाना अपनी आत्म लीनता द्वारा अपने विक्तारों पर अपने शास्त्रों में देखे हुए एक परिवाचा और आती है कि अपनी इक्षा का निरोद करना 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 वो ऐसी धारना बना लेते हैं इसको थोड़ा गंबीता से समझना बिना घबडाए है कि हम ऐसी धारना बना लेते हैं कि सुक्षिया के सिनने उपवास किया के स्फिया केसी एक दिन गॉपास किया कि उपवास किया थे तपस्षी महा सुआ तो हम इन परिभाशाओं इस द्रिष्टी से हम तब को समस्ति आज तर इसी द्रिष्टी से तब को मानते आएगी और जगत में भी इसी द्रिष्टी से तब की व्याठ्या होती है लेकिन यह जो तब का लक्षा ने की कहा रहा इक्षा निरोद अपनी इच्षा का निरोद करना तब एक बहुत चोटी जी कहानी बताता हुए लोग किस द्रिष्टी से तब को समझते हैं एक मुनिराज पर उन्होंने एक महिने का उपवाज किए और बहुत अच्छे से उनका उपवास उनकी आराधना चली तब चला है फिर उसके बाद कि एक महिने बाद को पाड़ना कि उन्होंने और आहार चरिया के लिए बैए और आहार चरिया पर जान करके उन्होंने दो ग्रास का आहार है अब फिर अपने अंजली छोड़ करके फिर उन्होंने अगले एक महिने के लिए उप्वास करते हैं और अग्यानी जीवों को क्या लगता है कि मुनिजा ने जब एक मीना और उनको ख्वास करना अधा उधिन का एक मिनिट के लिए नों जो दो ग्रास का बजन लिया तो क्यों लिए उससे क्या परक्त है यदि वो ऐसा नहीं करते। एक समय उगी एक मिनिट एक लिए उन्होंने जो गृश्व का भूजय दिया वह नहीं तो नहीं कर दो मईने के तबका रेकॉड विल्या एक महिना पहले उपवास किया और एक महिना भाद तो वीज में ब्रेट कर लिया इसके कारंद से दो महिने का रेकॉड नियुक्व कि अग्यानी लोग तो सब को रिकॉर्ड में गिनते हैं रिकॉर्ड बनाना चाहिए लेकिन वो तपस्वी घीत था वो अपनी वुनिलाज अपने आत्म कल्याण के लिए तपस्या कर रहे हैं तो बीच में उन्होंने आहर पूल कि अपनी इच्छा को चेक करने के लिए आदिया कि हम उप्वास तो कर रहे हैं लेकिन इच्छा का निरोद हुपा रहे हैं कि जैसे आपको भूख लगी है तो भूख ऐसी है कि आप आज दस रोपी घा सकते हैं इसनी देल गूख लेकिन आपने जब घूजन करने आप बैटे आपने खाली ली आपने चाहिए दो रोटी बेट है करो तो अपने आपने कि एक्षा का निरोद किया दी क्षा को थी कि हम दस अगी घूपी लग लेकिन आप रोपिक अपनी एक्षा के पूल्टी की उप्षेश सिच्छा का प्याद कूलेए उठर की इंटीं की विपाम चला लें इत्याद करना इसाँ करना कि इसलें कहा गया इच्छा के निरोध का नाम आपकी एकशा का संसार है लेकिन अपनी इसका निरोद कर लेना यह तब की स्रेणी में आता है और आचारे जैसे इनके जैसा कहा है कि समस्तर आगाधी पर भाव का त्यातर की उनकी इच्छाओं का त्यातर जो निजस्वरूप को जानता है कि उसके उत्परिष्ट तब होता है और भी बहुत सारी बाते हैं अश्ट पावड में आचारे कुंद कुंद कहते हैं सम्मत विरही आडम सुट्वी उग्दम तवं चरंताडम अभी वास सहस्य कोड़ी यह पग पर यह बात की कहीं है कि यदि कोई जीव कि सम्मित के विना करोड़ों वरशों कर दिक उग्रत परे शरीपूब करना असानी नहीं हुता है निकिन अगर वह समयत्तों से रहें तो भूद ही लाप को प्राफिणने करते है लिए कि इसलिए जिस सब्सक्राइब को हमने समयत्य आविनावावी कहा था इसके प्रकारियन तब धर्म भी सम्यत्युक्त आविनावावी आप देखो ऐसा क्यों कहते हुए तुछ से तब को आविनावावी क्यों कि लिए जैसे इसको धक्का लगाना है पर आगे बढ़ाना है बहुत मेहनद चलिए बहुत सारे मिस्त्री मजबूर बुलाए पसीना बहाया तो कोई ट्रेन थी इसको थोड़ा आगे बढ़ा तो कम से कम दो कुलों मिदार आगे पिसका ज़िए चलिए तो सबने राफ बहुत सक्षा लगाया पसीन आगे बाद है वह द्रेन थी बहुत बढ़ी आगे लेकिन सुबह जब इंजीनियर आया तो उसमें कि वह वह बेकार ताथ बहुत पसीना के है तूर्ट हमने तो इसका यह रगाए बढ़ा बढ़ा तो इतने लोग लगे र करता है कि आपको पूरब की दिशा की तरफ हमारा काम हो रहा था उस दिशा की तरफ आगे बढ़ाने को लेकिन आप पश्चिम की तरफ इसको आगे तो पड़ लेगी लिकिन गलत विश्टाम आप तो वो इसकी सिद्धी नहीं तो उसका तब वेकार और इसी तरफ प्रियोज के बिना प्रियोजन सहित हो और द्रिष्टी सम्यक्त हो तब जो तप तपा जाता है कि वह कारेकारी है कि तब के प्रती होगत सारी बाते आचारे कुंद कुंद में समय साहर में भी गाता करी है कि परमठ थम्मीदू आठी दो जो पुरादी तवम बदम चथारे लिए तम स की वाधिध्य जो परनवार्ड में इससे जीव त अपनी अपल भूति से रहे हैं जो जीव तब करता है और व्रतो धार्ण करता है उनके उन्हें सब प्रतों और तब को सर्वत भज्वान ने बाल तपकी संगया हम स्थी दोघ्यागत कि वह सब्सक्राइब की जाती है वही सच्ची कारेकारी होती है और उसी तब की परिभाशा सांस्तुरों में कही लेए कि लोग जो प्रवर दानत्राइजी की पूजन पड़ते हैं उसमें जो चंद आता है कि तप चाहें सुर्व राय करम शिकर को बज्ज है वादश विजी सुख्यदा क्यों न करें निजिश्क किसंद अप चाहें सुर्व राय कि जैसे सैयम के लिए कहा था वही स्थिति इस तप के लिए भी कि आश्रे करते हैं सब्सक्ति करते हैं वह पोदर प्स काम्ना करते यह चाहते हैं इस देश्कनी से देखें तो वह कि मनुश्यों करने की सामर्थ पुरुशार्थ की शक्ति लेकिन देवगत्य के जीव चाहें तो भी तब नहीं कर से ना उनकी शरीर के वस्ता ऐसी है उनकी जो पूमी का है या जो उनकी गती है देवगत्य उसमें यह सामर्थ ही नहीं कि वह चाहें को कि इतने वर्शों तक उनको पूही Capital लेस्षिंघ्य को कि ए क्जिण को ग्रहाण करना कि ग्रहाण करता है उनको तो वर्षो में कहीं अगर कहीं भूख का अगर रंदमात्र भी प्लादा उत्पन होती है तो अपने आप उनके कंट से जर जाता है तो देवतती के जीव यह जानते है कि जब तक हम चाहिए कितने ही सुप में रहे जब तक हम तपश्चरण नहीं करेंगे तब तक कर्मों का नाश सब्सक्राइब करम शिखर को बज्ञ है इसका विशाल बच्छ शिखर बच्छ शिखर पे समान है तो हमारी आत्मा में अनाधी काल से चिक्ट्चे हुए है हमें दुखी कर रहे हैं हमें संसार बठाट अगर इन कर्मों का नाश करना है तो हम को तपके प्रतियव के सरभधा करना हिए कि तुक्रश कर लिए कि नहीं करें रागा प्रकार तब तब कहना आता है तब किने प्रकार अगए शे अंतरंग तब कहला है और भाईरन तो वदिधी यह सुपो देने वाले अगांए प्रकार के अब वो बता करके हमसे यह बात कियों नहीं करें निजशक्ती सब्सक्राइब आप अपनी शक्ती के अनुसार इस तक को धारण नहीं परणपरा में एक बात मेंशा से बहुत जोड़ देकर कही जाती है कि लिजशक्ति अनुसार बित पर्फ highway वी कहा जाता है को नहीं होना चीह पिशर ती है लेखिन किर हम क्रमा के यह यह वहाने से चीपा रहे तब नहीं कर कि है लेकिन अगर शब्टी जितनी शकति कि उतनी शक्ति के अनुशार करना चाहिए जो मनुष्य भव्व करने के लिए कि संप्रदाय पूछन करने के लिए और चोटी-चोटी चीजों में अपने मनुष्य भव को व्यर्थ नहीं लवा सकते हैं कि अप्ष्य आज जगत में जितने जैसे जान आफ्टा कैसे शुद्ध बनती है उसकी शुद्धता का मापद्ध क्या है कि शुद्धता का मापद्ध यह है जैसे 24 करेट का स्वाम तो कहते हैं कि इसमें कोई अशुद्धी निया होनी चाहिए इस सोने में कोई मिलावट नहीं है तब ये शुद्ध बनता है और उसमें से यदि उसके अंदर किछ मिलावट तो उसको दूर करने का उपाय क्या है तो जब तपाते हैं उसकी अशुद्धी दूर हो जाती है अब विश्व दिस्वोना हमारे सामने अपने के बाद जैसे जातु को तपा करके शुद्ध किया जाता है उसी तरह आत्मा को यदि शुद्ध करना है उसके लिए तपश्चरण एक अनिवारी शर्फ है जब तक तपश्चरण नहीं करेंगे तब तक वह आत्मा भी वैसी शुद्ध नहीं होगी जैसे सोने को तपाए बिना वह शुद्ध हो जाता है कि इसकी क्या आवश्चक्ता है इतना करने की आवश्चक्ता क्या है और लोग ऐसे भी कहते हैं कि शरीर को क्यों कश्ट दे रहे हैं? अपका शरीर है आप इसको क्यों कश्ट दे रहे और उल्टा जैसे आहिंसा की बात करते हैं कि कि dł 17o2 करनी का area तो आप अपने शरीर को कश्ट देकर अपनी हिंसा क्यों कर दें ऐसे ऐसे पुतर करके कि इस तब के महत्त को कम करने की कोशिश की जाए क्यों कि हमारे अंदर सामर्थ नहीं है यह तब नहीं कर पार है इसलिए अच्छा है कि उसका निशेद करना शुरू करते हैं यह जो शाश्वत मार्ग है अले हम उस तब को धारण नहीं कर पार है जितना हम कर सकते हैं उतना तो करें कि क्यों न करें निचे शक्ति सम्ध अपनी शक्ति के अनुसार आप तब क्यों नहीं करना चाहते हैं और चोटी-चोटी चीनों से तब की शुरूआत होती है लेकिन हम लोग इतने ज्यादा सुविदावादी हो गए हैं सुम्हारा पंखा असे तो आत्मद की रर्च्छा आतमा की रच्छा करुक्रूस तब करना दो सब्सक्राइब तो तब करनें जब राश्ट की रख्षा का प्रश्णा आता तो सेनित का ठब करते हैं था जाकर कि हमारी आपकी तरह झिस तरह सुप में हम बैठे यह लग जाए और उनकी ट्रेनिंग ना हूँ तो कि रास्त की रक्षा हो सकती है कि इतनी भीषण गर्मी में भी वह वाडर पर खड़े रहे तो भी वह वाडर पर खड़े जाते इसके पहले उनकी ट्रेनिंग उठी अभ्यास कि अगर उसने तपस्चरन किया उसके शरीर को इतना मजबूत बनाया जाता है ताकि वह सर्थी गर्मी सब कश्टों के शरीट पर असर ना पड़े और यह बॉडर पर खड़ा होकर हमारे नाश्क की रक्षा दुश्मनों से निप्ते शक्तु का नाश्करे इस दृष्टी से उसके शरीर को मजबूत बनाया जाता है आपका शरीर हमारा शरीट विए जैसा उसका लेकिन उसके लिए प्रसिक्षन लिया है उसने प्रसिक्षन सुख में नहीं लिए जान भूचकर शरीर को कष्ट दे कर लिए तो इस यहां पर तो यह बात हमको जटती है तो ठीक ही कर रहें तो कि शरीर से मजबूत बने रहें लेकिन कि आत्मतल्यण की बात भूपे रहने से क्या फाइदा क्यों उप्वास करते हैं क्यों अन्न छोड़ते हैं कि जैन परंपरा में एक बहुत सुन्दर चर्चा आती है सलेखना की संथारग वो भी तपश्चरण है कि जैन योग का एक अधुद्ध प्रियोग है कि जब वह प्रिद्धावस्ता अत्यंत्य प्रिद्धावस्ता को प्राप्ट हो गया है ऐसे रोग से क्रसित हो गया है जिसका प्रतिकार करना संभाव नहीं है यह कोई ऐसा उप्सर्ग ऐसी विपत्ति आ गई है जिसका कोई तोड़ नहीं है कुछ नहीं किया जासकता और मित्यु अवश्च्रम्भावी है ऐसा लग रहा है ऐसे समय में तपश्च्चरण करता है कि सब्सक्राइब कर देता है और अपने साथना समाधी सामाधी की यह सब लोग गए कि सब्सक्राइब नहीं कर पाते ना उसमें उपर उसमें जीवन भर तपश्चरण की आराधना की है जिसने जीवन भर नहीं कि कभी उसके बारे पर सुना नहीं कि एक समय का भी आर चोड़ने की इंवत इसने नहीं दिख लाई एक दिन का भुवास एक असन करने की इमत लिए तभी प्रेक्टिस नहीं कि आप क्या पेक्षा करते हैं कि वह अंत समय में उसकी सनलेखना सफन हो जैए यह वैसे ही है जैसे कहीं रेस हो रही है उसमें गोड़े लगे रहा गोड़े गोड़ों की रेस तो उसमें कौन सफल होता है उसमें जिसने पहले गोड़े को दोड़ाया जो पहले गोड़े पर चड़ करके प्रैक्टिस कर चुका है वो रेस में जाता है तो वो सफल होता है और पोई अनाडी वेक्ति पहली दपा गोड़े पर बैठे चाहे कितनी अच्छा गोड़ा है सीधे रेस के समय गोड़े पर बैठेगा तो क्या होगा जो यहां पर आकर कि गोड़ी में बैठने की प्रेक्टिस कर देगा तो 99 परसेंट चांस है गोड़ा उस ने को पटक क्योंकि उसने कभी उसके साथ अभ्यास लेकिए तो जो अंत समय अच्छा हो इसके लिए पूरा जीवन अच्छा रखने की आवज़ा है और तपस्चरम के मात्यम से उसका अभ्यास किया तो इसलिए कहा द्वादश निदि शुखदाय क्यों न करे निज सक्थी सम्थ अब अपने अपरादों की चमायातना करना यां तरण तरण तब गुरु की विने ज्यान दर्शन चारित पर उप्चार इस तरह चार प्रकार की विने करना वही यावित शेवा करना अंतरंग तब में तक में इन सब के प्रति अंधर से सेवा का भाव भी होना कि स्वाध्याय को तो परम तब का और यहीं अंतरंग तक के अंतरगत विनाई से वाचना पिछना अनुप्रेच्छा आमनाय धर्मूत देश इन प्रकारों से स्वाध्याय होता है वाब बताओ आज हमने दस दिन का उपवास किया लेकिन दस दिन तक स्वाध्याय किया अगरण कि असे दस दिन टत्वार सुथर पढ़ने की परमपराये तो कोई तपस्त्र ही नहीं करें तो हमारी एक अवधारणा विक्सित हो पुपी है मात्र भोजन का त्याग इस तप माने भोजन चुछ यह अमरे दिमाग में बनने रहे लेकिन भोजन का त्याग यह कुछ तपका एक अंश है वह भी अनिवारे लेकिन उसके साथ साथ और बहुत सारी चीजें हैं जो तपके अंतरगत आती हैं तो उस तरफ हमारा ध्यान भी है क्योंकि हम सुनी सुनाई आउधारणाओं पर ही विश्वास करके चलते हैं इसी तरफ स्वाध्याय तप है विक्सर्ग तप है जो तो जब जीव अपनी आत्मा में शुद्धो विवप्रूप ध्यान करता है उसको ध्यान की सित्थी में यह तो अंतरग इंको इसलिए का जा रहा है कि यह अंदर ही घटित होते हैं जरूरी नहीं कि यह तब बाहर से जाई है इनकी कुछ क्रियान तो बाहर काथे जारूरी और जैसे इसे बैठा नहीं टुूप अयाम मेरे मन में करनां छाहां है जब तक मैं ग्रंत से कोल के नहीं लेकिन जो बहर से बहुत है वह बाहर से बहुत है जैसे अंशन नाम का अंशन तप में क्या होता है अंशन तप में कि वह बोजन किरहां नहीं कि दूसरा है और मौदरी तपका एक तरीका यह बहुत है कि दोनों समय भोजन छोड़ना तो एक समय का वोजन का त्यार करते हैं लेकिन वह भी अवह मौदर यह बहुत है यह बहुत से कम लिए एक समय भोजन कर रहे हैं तो एक समय भोजन में भी दोनों समय का वोजन कर लें इसा नहीं गृद्धता हो जाए तो वह उस समय भी मान के उसको दस रोटी की भूट है तो वह दो चाहिए कम है और इसमें इच्छा का निरोद दिख रहे हैं पिर गृत्ती परिश्चान तो पूनी राज विशेष कर जब आहार करने जाते हैं तो इसी एक चौके में है जाए हमेशा उसी चौके में जाकि आर तो क्या लेक्षर लेकर खड़े होंगे और आहर के लिए कह रहे होंगे तो करें ने खड़े तो नहीं दो जो श्रावक वर्ग है वो प्रतिज्ञाओं को अलग अलग तरीके से खड़े होगा अगर वह चीज उनको मिल जाती है तो तो वह किराण करते नहीं कि आज अहार नहीं भी वह पाएगा जय के आहार के लिए लिए लेकिन विधी नहीं अ कि आज इस दिन में नमक नहीं खाऊंगा एक दिन एक फेक रस कत्याँ सब्सक्राइब आयुर्वेट की दिश्टी से स्वास्ते की दिश्टी से भी इसको बड़ा मात्यकून होता है तो यह त्यार की बहुत मात्यकून होता है और विविट शयासन विविट शयासन का रभुटा की ऐसे निर्जन इस्थान पर निवास करना या सोना जीद गंतु से रहे तो विविट हो और वहां पर बिना किसी विस्तर के पिछोने के जैसे पाटे पर या प्रक्तर पर ही शयन कर लेना जब ऐसा करेंगे तो शरील सुप लेकिन उहां पर शयन कर अपने शरीत को इसलिए ताकि वह सहन शील बने यह तपस्या कैला है कि हमको आपको लगता है बहुत हो रहा है लेकिन उनके लिए वो तब अभ्यास के माध्यम से इतना पुछ्ट हो चुका है कि उन्होंने को अभ्यास कर लिया है आपका अभ्यास नहीं इसके आपको लगता है महान पर बोड़ा है लेकिन वो तक उनके लिए एक आम की चरिया तो क्यों हम उसका अभ्यास कर लेता है उसके लिए वो कश्ट भी सहद हो जाता है इसी तरह प्रकार की आसन लगाना जिए प्रकार से शरी को जाता है लगने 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 लगता है लेकिन उसको भी तरह से अलग अलग योग मुद्राय अरण करके भी अपस्क्त की जाती है और शरीर में सरदी गर्मी यह सब कश्ट हो रहा है तो भी उसको इसके लेश को से इंदर को इस प्रकार वादश विदीश कुषदा कर दो पर दो कि हमारा चक्तों के लिए यदि हमारें में ज्यादा समय लगाएंगे और आत्माराधना दो करेंगे तो करम शिक्तर को बरच्च रहें ऐसा कर्म भी नष्ट हो जा क्रमी नष्ट हो गई हम से ही ऐसा संभाव कि उत्तम तप सब माहिं बताना करम शहले को बच्छ समान कि इसके बिना कर्मों का नाश कुछता नहीं इतना पुर्शारत तो करना पढ़ेगा हमारी क्या आदब हुए लोग अगवान भरोसे रहने की आदब आज में हम चाहते हैं कि मोख्ष तो चाहिए लेकिन हम खुद कुछ नहीं का चाहते कोई हमको ऐसे उठा करके मोख्ष में रगते परमसुख में रगते ऐसा जा रहे थे कि एक नौ से दूसरे जाते हैं तो बीच में जंगल पढ़ते थे पहले जा रहे दिखने में ज्यादा आ नहीं रहा था तो अचानक क्या हुआ कि उनका जो लड़का है वो इस सूथे कुए में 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 आसका सुछ बनानी का था समझ में नहीं आया और व लड़का रोने लगा चिलाने लगा बापा मुझे बच्चाओ पापा मुझे बच्चाओ बापा मुझे बच्चाओ तो लड़का इतना आज़सी था कि तुम देखो तोड़े तोड़े पत्तर निए पैर रखके आँ सब्सक्राइब तो पिता जी ने का यह तो बड़ा आलसी है और जरा साथी पुरुशात करना नहीं चाहता है कि इस पुए से बाहर निकल लागी कि पिता जी ने कहीं दर दर कोच खाज के रसी तेयार की उसमें दो ती जाखें बांगे आएसा करो इस रसी को पकड़ा और चड़कर के ऊपर आज तो इतना आजसी था पापा मैं नहीं चाहता है रस्ती भी नहीं पकड़ सकता है क्यों अपनी जान बचानी है तो अब आज़े वह तो आना पड़ेगा मैं करूंगा कोशिश उपर से थोड़ा कीचु उड़ागी तुम कम से कम चलो तो तो तहीं है कि अब आज़े से पिताजी क्या करें तो प्चानी की तो लड़का क्या बूखता है पता है पापा आप ही नीचे आओ और और यह उठागे उपर आज़ें कि अगर मैं नीचे आगया तो हम दोनों को उपर को हुआ है कि मैं इतना कर सकता हूं कि पर रस्ती बेज़नी बचा लिए लिकिन कभी तुझे समझ में नहीं नहीं आए लिए हालत हमारे सब्सक्राइब हमको भगवान ने रस्ती बेदी इस भवूप से निकलने का रास्ता सब्सक्राइब कर दिया कि लेकिन हम कुछ करना नहीं होना चाहिए कुछ भी तप नाम की चीजी खतम करना चाहिए गर्मी है बहुत ज्यादा गर्मी तुन कर दो यह जो सहज सुलब वही पसंद नहीं चाहते हैं तो इतना कश्त नहीं सहन करना चाहते तो हमारे तो पर्वतों पर उंचे उंचे पहाड़ों पर चाहते करके नगन दिकंबर हो करके तपस्या करते हैं तब जातर के मुच्छी प्राप्टू हम यह चाहते हम ऐसे कुरसी पे बैठे रहें इसी में बैठे रहे सब तुमिदा बनी रहे और हमको तो यह संभव नहीं कि वो लड़का बार-बार पापा आप नीचे आजा आप प्यार न सब चाहते हैं तुझे प्यार करता हूं कि इसी दिए तो बैठा हूं आप तुझे कह रहा हूं उपायबता लेकिन जो तुम चाहते हो ना कि मैं नीचे आजाओं और तुम्हें उपर उठालू तो यह संभव लोग की पूजा करते हैं बगवान आप आओ तो मुझे उठाओ ने तो बस आगे आपके आप यह चड़ाने के लिए आप यह उठाओ भवान भी क्या थे वह तुम्हारे पास ऐसे तुम्हें बचाने के लिए नहीं आ सकते क्योंकि हमी बहुत मुश्कित पार लगे तुम हो कि हम किसी तरह नहीं हम फिर से तुम्हारे पास आजिए हम भी समसार पास हैं ऐसा नहीं होगा है तो उस लड़के से भी रात होने को आई उस लड़के से पिता जी ने का कि देखो बेटा यह मैंने रस्ती दाज़ा हमें रस्ती पगड़के रात हो गई है मैं सो भी आहूं आराम दिन भर तुमने एहरां करें तुमको जिस दिन अकल जिस तमएं आता लाजए ऐसे हिला देना तो मैं खड़ा हो जाऊंगा फिर चड़के उपर आजाना लेकिन वह अकल उसको आ नहीं कि कैसे चरे तो किता जी क्या करें इसी तरह हमार दीदंकर परमाटमा ने भी जिस हवह रूपी पूख में हम रस्ती लड़कर मुछमार्त्री रस्ती बता और गर्रचमार्ण सभी जीरों को उन्होंने और इसे पार हम सभी बूटी जीरों को उनोंने कहा कि वैएत तो मगर इसका अनुसरान करोगे लेकिन इसके लिए चड़ने का कश्ड़ करना पड़ेगा और हम भो पुरुषार्ट नहीं करना चाहते इसलिए लोग भजनों में भी गाते हैं और वार्दमान को वर्दमान की आवश्थ क्यों है वर्दमान मुक्तों के लिए हम चाहते को कि फिल से आओ और भगवान तुम्हें एक बार इस घर्दी पर आना होगा वा सुझी हुई जंता को जड़ाना होगा एसे कहए कैए के भगवान को रहे नीचे बूलाना चाहते हैं और बहुत सारी बातें बताई जाती है यह आपको महिमा बताई जाती है किसी तरह आगे से निकल करके आए फिर भू बिकलत्रे में जंग हुआ पशू तन भारण कर लिया पशू योनी में चले गए और भारा मनुष्य तन वहां दुर लिए जिसके लिए देवता भी तरसते हैं तो बहुत दुरलब है किसी तरह भटकते भटकते हमें यह मनुष्य जंग मिल जाए इस को भी हम पैसे करने पर जसनों में प्रस करके लाद दिन खाने पीने में यह घुझा लगा रात दूंग लगाते इसी और भी गूंत्यों की बाते इसा सोच सोच कर कि यह तो शुकर यह कह रहे हैं अच्छा पुल मिलना अच्छा परिवार मिलना है बड़ा मुश्किल होता है आयू मिलना जनम होते ही मर जाते कुछी की नहीं पाते कई लोग जनम हुआ कुछ सब्सक्राइब और निरोगिता हमारी आख सुरक्षित है देख सकते हैं पड़ सकते हैं यह बहुत बड़ा धुरुलब हमारे लिए लोग किसी की आँठी नहीं है तो बिकार देखी नहीं सब्सक्राइब समझ में नहीं आए उसका मनुश्य वह बेकार है क्योंकि विवेट की जाजरेत नहीं इस वाद्ध्या नहीं करते हैं जब इतनी चीदें हमको प्राप्त हो गई है तो शीरी जैने वानी तत्व ज्यानी भाई विशयप योग्यता हमको जिनेंद्र वगवान नहीं की मिली है और तक तो घ्यान विला एक अपने स्वरूप में रहने की योग्विता फ्राप्टे अगर इसकाम्द्र आदेमाहां बिश्याय किस दुर्णब तीच को प्राप्त करके जो विशयों को लिग्यों को नहीं कि हैं कि याद करके जो इस तब का आधर करता है यह बहुत आदर पालना यह आदर यह दूछरा यह कोई चरण कर रहा है तो उसका संबान कर रहा है आप जब उसका संबान करेंगे तब यह नहीं कर रहे हैं तो कि मजा करो तब को जो है तो यह हम कर नहीं पा रहे हैं तो जीवन में कभी हमारे अंदर आए रहे हैं तो कम से कम करना पड़ेगा इसके बिना जीता नहीं हो सकता हम मालों नहीं कर पारें तो हमारी कम जोरी है इसको विशेष्टा ना मान्यां तप नहीं करने तो यह वैसिष्ट नहीं यह वारी शरीर की मन की कम जोरी है क्या मुस्तफ को नहीं कर तो नारभाव अनुपम कानत घर पर मणी मैं कल शाधन यह नरभाव मनुष्य गंद मिला अनुपम इस मनुष्य भाव रूपी घर पे कनत मणी तपश्यार उपी स्वान कलश आप इस मनुष्य भाव के ऊपर रख कि जैसे मंदिर के ऊपर कलाश रख देते हैं तो मंदिर के इतना संदर हो जाए तो हमारा यह जो जो फासत्व है एसके ऊपर अगर कल मनी मैं घ्ल्यान कारी हो जाए तपस्या को अपने जीवन में पुपस्यत करें तपके प्रती अपनी आउधारना इस पश्ट करें और उसका बहुमान करें तो सबसे बड़िया है ना कर सकें तो उसकी अपनी अशक्ति को पहचाने कि मैं क्यों नहीं कर और यदि कोई दूसरा जीव तपस्या कर रहा है अपनी करब से जिकना हो सके उसकी वहिया विद्धी करें उसकी अनुकूलता ताकि उसकी तपस्या चलती रहे उसकी सेवा करें इससे भी हमें तपका फल मिलता है इसका भी फल हमको मिलता है और वो उस पल के रूप में हम भी कभी तपस्वी बन सकेंगे हम भी कभी तब कर सकेंगे ऐसी अनुपूटा हमको हमिश्य में अवश्य प्राप्त होगी और हम इस तरह से उत्तम तपके सवरूप को समझ कर उसका पालन करके एक ना एक दिन इस भौ है को यह जाम देखें रम हो जिड़ा है